हेलो स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे class9। Class9 के exercise 8.1 question 1 to 6 हमारे कंप्लीट हो चुके हैं। आज हम क्वेश्चन नंबर 7 से स्टार्ट करेंगे। <clears throat> क्वेश्चन नंबर 7 स्टेटमेंट हमारे पास क्या है? A B C D is a rhombus. कि ए बी सी डी आपको क्या दे रखा है? एक रोम्बस दे रखा है। Show that the diagonals A C, diagonal हमारे पास क्या है? A C bisect angle A as well as angle C. कि हमें प्रूव करना है कि जो ए से डायगोनल है वो एंगल ए और एंगल सी को बाइसेक्ट करता है, एंड डायगोनल बी डी है वो bisect angle B as well as angle D, और जो डायगोनल बी डी है वो एंगल बी और एंगल डी को बाइसेक्ट करता है। ये हमें प्रूव करके दिखाना है कैसे। अभी हमने जो पहले क्वेश्चन किए थे 6 में, उसमें भी वही काम किया था। अब देखो कैसे। गिवन, गिवन में हमारे पास क्या है? A B C D. A B C D क्या है? एक रोम्बस है, और रोम्बस है तो इसके सभी साइड्स क्या होंगी? इक्वल होंगी। A B is equal to B C is equal to C D is equal to A D. It mean सभी साइड्स इक्वल हैं। अब हमें प्रूव क्या करना है कि प्रूव करना है हमें ये कि एंगल्स है जो उसको बाइसेक्ट करता है, बाइसेक्ट करता है। It means हमारे पास क्या आ जाएगा? Angle D A C, D A C ये जो हमारे पास एंगल है ये किसके इक्वल है? बी ए सी, इस एंगल के इक्वल है कि ये इक्वल है, ये प्रूव करना है। दूसरा हमारे पास क्या प्रूव करना है कि ये, ये एंगल ये इसके इक्वल है और ये एंगल इसके इक्वल, ये हमारे पास इसके इक्वल। चारों एंगल्स को हमें ऐसे इक्वल दिखाना है, ये हमें प्रूव करना है। तो हम क्या करेंगे, किसी भी एक को प्रूव करके दिखा देंगे और सबके लिए क्या लिख देंगे, सिमिलरली। इन ट्रायंगल देखो हमें कैसे प्रूव करेंगे कि कोई भी एक ट्रायंगल लेके कॉन्ग्रुएंट प्रूव कर देंगे इनमें से। देखो in triangle A B C, A B C ये पूरी की पूरी ट्रायंगल है। दूसरी हमारे पास क्या है, सी डी ए। अब दोनों ट्रायंगल ले ली, दोनों ट्रायंगल में हम क्या दिखा देंगे, कॉन्ग्रुएंट। कॉन्ग्रुएंट दिखाने के लिए क्या है, देखो ए सी तो हमारे पास दोनों में कॉमन आ जाएगा, और जो ए डी है वो किसके इक्वल आ जाएगा हमारे पास, ए बी के इक्वल आ जाएगा, क्योंकि रोम्बस है, रोम्बस के सभी साइड इक्वल है, तो क्या लिख देंगे। और जो बी सी है वो किसके इक्वल हो जाएगा, सी डी के इक्वल। देखो A B is equal to A D, A B है वो किसके इक्वल है, ए डी के, क्योंकि साइड ऑफ है रोम्बस, रोम्बस की सभी साइड इक्वल है। दूसरा क्या लिख देंगे, ए सी हमारे पास दोनों में क्या है, कॉमन है, कि दोनों ट्रायंगल बनाने के लिए ए सी का यूज है। नेक्स्ट हमारे पास क्या आ जाएगा, B C is equal to C D side of rhombus है। तो तीनों साइड इक्वल हो गई तो हम क्या बोल देंगे, ट्रायंगल ए बी सी है वो कॉन्ग्रेंट है ट्रायंगल सी डी ए की। अब कॉन्ग्रेंट है तो उसको हमने क्या बोल दिया, साइड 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 कॉन्ग्रेंट से। सो अगर ये दोनों ट्रायंगल्स हमारे पास कॉन्ग्रेंट हैं तब हम क्या बोल सकते हैं, एंगल डी ए सी कि एंगल डी ए सी, ये जो हमारे पास एंगल है ये किसके इक्वल है, इसके इक्वल है, और दूसरा हमारे पास एंगल सी, इधर जो एंगल बना है वो एंगल इसके इक्वल है, ये दोनों एंगल्स भी इक्वल हैं। तो क्या मिल गया, angle D A C is equal to angle B A C and angle B C A is equal to angle D C A. इसी तरह से सिमिलरली फिर हम एक बार ये वाले ट्रायंगल ले लेंगे, एक बार ये वाले ट्रायंगल ले लेंगे, इन दोनों ट्रायंगल को भी कॉन्ग्रेंट प्रूव कर देंगे और कॉन्ग्रेंट प्रूव करके हम क्या बोल देंगे कि ये भी एंगल्स इक्वल हैं, angle A D B and C D A और angle A B D is equal to angle C B D, ये भी हमारे क्या आ जाएंगे, इक्वल आ जाएंगे। हेंस डायगोनल ए सी, तो हम क्या बोल देंगे कि जो डायगोनल ए सी है वो बाइसेक्ट करता है एंगल ए और एंगल सी को। इसी तरह से जो डायगोनल बी डी है वो बाइसेक्ट करता है angle B and angle D को। यही हमें प्रूव करके दिखाना था। नेक्स्ट है हमारे पास question number eight. Question number eight की स्टेटमेंट है A B C D is a rectangle. A B C D एक रेक्टेंगल है in which diagonal A C bisect angle A as well angle C, जिसके अंदर एंगल ए और एंगल सी को डायगोनल बाइसेक्ट करते हैं। शो that, हमें प्रूव करना है कि ए बी सी डी एक स्क्वायर है और diagonal B D bisect angle B as well as angle D. ये तो सेकंड पार्ट तो अभी हमने सॉल्व किया है, उसी की तरह कर देंगे हम। <clears throat> देखो ए बी सी डी क्या है, एक A B C D is a square. अगर ए बी सी डी एक स्क्वायर है तो सभी साइड से इक्वल हैं। हमारे पास से स्क्वायर तो हमें प्रूव करके दिखाना है, फर्स्ट में हमें प्रूव करके दिखाना है कि ए बी सी डी क्या है, एक स्क्वायर। दे आपको क्या रखा है, एक रेक्टेंगल। रेक्टेंगल है तो it mean opposite sides are equal. Given है A B C D is a rectangle, rectangle है it means opposite sides equal हैं, तो क्या बोल देंगे ए बी है वो किसके इक्वल है, डी सी के इक्वल है, एंड बी सी है वो किसके इक्वल है, ए डी के इक्वल है। ऑल्सो और उसके अलावा क्या है, angle A is equal to angle B is equal to angle C is equal to angle D. Rectangle के सभी एंगल्स 90 डिग्री के होते हैं तो ये एंगल्स भी 90 आ गया। अब हम क्या लेंगे, दो ट्रायंगल्स लेके चल पड़े। In triangle A B C, A B C हमारे पास एक ट्रायंगल ए बी सी है, एक ट्रायंगल ए डी सी, दोनों ट्रायंगल्स को हम प्रूव करेंगे। ए सी दोनों में कॉमन आ जाएगा और यहाँ से एंगल वन है वो किसके इक्वल है, एंगल टू के, और एंगल थ्री है वो किसके इक्वल है, एंगल फोर के। तो हम क्या बोल देंगे, क्योंकि दे रखा है इन्होंने कि ए सी है बाइसेक्ट करता है एंगल ए और एंगल सी को, गिवन दे रखा है, गिवन दे रखा है तो ये एंगल इक्वल है, हमने इनका यूज कर लिया, angle one is equal to angle two, angle three is equal to four, और ए सी दोनों में क्या है, कॉमन। तो क्या बोल दिया, ट्रायंगल ए बी सी है वो कॉन्ग्रेंट है ट्रायंगल ए डी सी के लिए, A S A, angle side angle.
अब A B is equal to A D हो जाएगा, क्योंकि अब हमने कॉन्ग्रेंट प्रूव कर दिया तो हम क्या बोल देंगे, जो ए बी है वो किसके इक्वल आ जाएगा, ए डी के, और बी सी है वो किसके इक्वल आ जाएगा, सी डी के इक्वल आ जाएगा। और ए बी और बी सी ये दोनों अगर इक्वल हो गए तो पहले हमारे पास क्या था, एक रेक्टेंगल, रेक्टेंगल में ये दो साइड इक्वल थी और ये दो साइड इक्वल। अब ये साइड जब इसके भी इक्वल है और ये साइड इसके भी इक्वल है तो ये तीनों इक्वल, और फिर ये दोनों इक्वल थी तो ये भी क्या हो गई इक्वल, तो चारों को इक्वल लिख देंगे। From first and second A B is equal to B C is equal to C D is equal to A D, hence A B C D is a square. जब सभी साइड इक्वल हैं तो क्या बोल देंगे, ए बी सी डी क्या है, एक स्क्वायर। नेक्स्ट है diagonal by B D bisect each B as well as angle D. अब पीछे जो हमने क्वेश्चन किया था उसकी तरह प्रूव कर देंगे। ये हमारे पास एक स्क्वायर है, ये हमने ड्रॉ कर दिया एंगल, अ, डायगोनल बी डी। अब डायगोनल बी डी ड्रॉ करने के बाद हमारे पास क्या बन जाएंगे, दो ट्रायंगल्स बन जाएंगी। ट्रायंगल बना दी हमने A B D, A B D and दूसरी क्या है बी सी डी। दोनों को हम प्रूव कर देंगे कैसे कि ए बी है वो किसके इक्वल लिख देंगे, डी सी के इक्वल लिख देंगे, और ए डी है वो किसके इक्वल है, बी सी के इक्वल है, और बी डी दोनों में क्या है, कॉमन है, तो क्या लिख देंगे A B is equal to B C, A B है वो किसके इक्वल है, बी सी के इक्वल है, और A D is equal to D C है, तो स्क्वायर की साइड है, स्क्वायर की साइड है तो इक्वल है। Then और ए सॉरी बी डी हमारे पास दोनों में क्या है, कॉमन है, दोनों में अगर कॉमन है और दो साइड इक्वल है तो हमने क्या प्रूव कर दिया, ये क्या है, कॉन्ग्रेंट है, तीन चीज इक्वल हो गई। Triangle A B D congruent है triangle C B D by S S S side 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 से। Angle A B D is equal to C B D, अगर हमारे पास ये इक्वल है तो it means ये जो एंगल है हमारे पास ये किसके इक्वल आएगा, इसके इक्वल आएगा, और यहाँ जो एंगल बनेगा वो एंगल इसके इक्वल आएगा, ये दोनों भी इक्वल आएंगे। तो हम क्या बोल दिया, angle A B D is equal to C B D, A B D, ये जो एंगल है ये इसके इक्वल है, सी बी डी के इक्वल है बाई सी पी सी टी। इसी तरह से हमने ये एंगल इसके इक्वल बोल दिया बाई सी पी सी टी, बोल देंगे इक्वेशन सेकंड और third. By equation second and third, sorry third and fourth, it is clear that diagonal B D bisect both angle B and angle D. हमने इससे प्रूव कर दिया दोनों इक्वेशन से कि एंगल बी और एंगल डी है वो दोनों एक दूसरे को बाइसेक्ट कर रहे हैं। नेक्स्ट है question number 9, in parallelogram A B C D, हमें दे रखा है एक parallelogram A B C D, 2 points P and Q are taken on diagonal B D, और जो बी डी डायगोनल है उसके ऊपर दो पॉइंट्स है हमारे पास P and Q.
Such that D P हमें प्रूव करना है कि डी पी और B Q B Q equal हैं और इस डायगोनल पे जो डी पी पॉइंट और बी क्यू है वो क्या है, इक्वल है। शो that हम प्रूव करेंगे। फर्स्ट पार्ट में हमें प्रूव करना है triangle A P D, A P D कि ये जो आपके पास ट्रायंगल बनेगी ए पी डी वो किसके कॉन्ग्रेंट है, C Q B, C Q B इसके कॉन्ग्रेंट है। इसको प्रूव करने के लिए हमारे पास क्या आएगा, ये जो है इसके कॉन्ग्रेंट प्रूव करना है हमें। हमारे पास in triangle A P D and triangle C Q B दोनों लेके चल पड़े तो डी पी है वो हमारे पास किसके इक्वल आ जाएगा, क्योंकि ये हमारे पास गिवन था। डी पी है वो किसके इक्वल दे रखा है, बी क्यू के इक्वल दे रखा है, ये दोनों इक्वल दे रखे हैं तो क्या लिख देंगे, D P is equal to B Q. दूसरा हमारे पास क्या है, एंगल दे रख, एंगल है एक इक्वल ए डी पी, कि ए डी पी यहाँ पे जो एंगल बनेगा वो किसके इक्वल बनेगा, इस एंगल के इक्वल बनेगा, मीन्स क्या बी सी लिख देंगे। इस ये दोनों एंगल इक्वल हैं तो इसको क्या लिख देंगे, A D P is equal to angle Q B C, alternate angles A D parallel to B C and B D is transversal. तो हमारे पास जो अल्टरनेट एंगल है वो क्या होंगे, इक्वल होंगे। और थर्ड हमारे पास क्या है, A D is equal to B C, opposite side of a parallelogram. अब तीनों चीज इक्वल प्रूव कर दी तो हम क्या बोल देंगे, ट्रायंगल ए पी डी है वो कॉन्ग्रेंट है ट्रायंगल सी क्यू बी के। नेक्स्ट है सेकंड में हमें प्रूव करना A P is equal to C Q, A P is equal to C Q. अब जब हमने इन ट्रायंगल्स को कॉन्ग्रेंट प्रूव कर दिया कि ये जो ट्रायंगल है इसके इक्वल है, तो हम कॉन्ग्रेंट के ट्रायंगल कॉन्ग्रेंट से ही हम क्या बोल सकते हैं कि जो इसके अलावा ए पी, इधर से ए पी बच गया और इधर से क्या बचा सी क्यू, कि ये साइड भी क्या होंगी, इक्वल होंगी। A P is equal to C Q by C P C T, corresponding parts of congruent triangles. उसके बाद हमारे पास नेक्स्ट क्या है, थर्ड है हमारे पास triangle A Q B, A Q B ये हमारे पास जो ट्रायंगल है ये किसके कॉन्ग्रेंट प्रूव करनी है, सी पी डी इसके। एक तो हमारे पास दोनों में ये साइड इक्वल दे रखी है, ये इक्वल हो जाएगी, एक यहाँ पे जो एंगल है वो एंगल इक्वल हो जाएगा और एक हमारे पास ये इक्वल हो जाएगी। कैसे देखो, B Q is equal to D P, B Q ये हमारे पास दे रखा है, B Q is equal to D P, ठीक है। दूसरा हमारे पास क्या है, A B Q, A B Q यहाँ पे जो एंगल बनेगा इसका इक्वल इधर होगा, तो ये दोनों एंगल भी इक्वल हो गए। थर्ड हमारे पास क्या है, ए बी है वो किसके इक्वल है, सी डी, क्योंकि एक पैरेललोग्राम की साइड्स हैं, तो तीनों इक्वल प्रूव कर दिए। हम क्या बोल देंगे, triangle A Q B congruent है ट्रायंगल सी पी डी के by S A S side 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 angle side से। अब इसी के अंदर एक चीज और आ गई हमारे पास कि ए क्यू है वो किसके कॉन्ग्रेंट, ये ट्रायंगल कॉन्ग्रेंट है दोनों ही दोनों, तो ए क्यू है वो किसके इक्वल हो जाएगा, पी सी के इक्वल हो जाएगा। ये हमें नेक्स्ट फोर्थ पार्ट में प्रूव करना था। A Q is equal to C P by C P C T बोल देंगे, A Q is equal to C P.
नेक्स्ट है हमारे पास से last A P C Q is a parallelogram. फिर हमें प्रूव करना है कि ए पी सी क्यू ये क्या है कि पैरेललोग्राम। अगर ये पैरेललोग्राम है तो हमने अभी प्रूव कर दिया कि इसकी ये जो साइड है ए पी है, ए पी हमारा किसके इक्वल है, सी क्यू के इक्वल है। ये साइड इसके इक्वल आ गई और ये साइड इसके इक्वल आ गई, अपोजिट साइड इक्वल हो गई तो क्या बन गया एक parallelogram. In quadrilateral A P C Q, A P is equal to C Q in first part और A Q is equal to C P in fourth part. दोनों पार्ट से हमने उठा लिया। Since opposite sides of a quadrilateral A P C Q are equal, तो अभी एक क्वाड्रिलेटरल था जिसकी अपोजिट साइड इक्वल हो गई तो क्या हो गया ए पी सी क्यू क्या बन गया एक पैरेललोग्राम। नेक्स्ट है question number ten. Question number ten में आपको दे रखा है कि A B C D is a parallelogram, A B C D एक पैरेललोग्राम है and A P and C Q are perpendicular from vertices A and C. A P और सी क्यू परपेंडिकुलर हैं वर्टिसेस किस पे, ए और सी वर्टिसेस पे, एंड डायगोनल बी डी और on diagonal B D और डायगोनल बी डी पे। Show that triangle A P B congruent है triangle C O D, C Q D और A P is equal to C Q. जो हमने पीछे क्वेश्चन किया उसी में से उठा रखा है क्वेश्चन। ये हमारे पास फिगर है। अब इस फिगर में से हमारे पास देखो ए बी सी डी क्या बन गया, एक पैरेललोग्राम बन गया, और जो ए पी है, ए पी हमारे पास है वो परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दिया हमने किस पे, बी डी पे। और इसी तरह से हमारे पास क्योंकि ए वर्टिसेस ना और इधर से सी वर्टिसेस भी हमने परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दिया किस पे, बी डी के ऊपर। दोनों को से हमने एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दिया। अब हमें प्रूव करना है triangle A P B, A P B, A P B ये जो ट्रायंगल है किसके इक्वल है, सी क्यू डी के इक्वल। ये हमारे पास जो ट्रायंगल आएगी वो किसके इक्वल आएगी, सी क्यू डी। अब ये देखो दोनों की अपोजिट साइड इक्वल होगी और दूसरा हमारे पास क्या आ जाएगा, ए पी भी परपेंडिकुलर, ये भी परपेंडिकुलर, दोनों 90 90 डिग्री का एंगल बनाएंगे। देखो कैसे triangle A P B congruent है ट्रायंगल सी क्यू डी, ये प्रूव करना है। तो हमने दोनों ट्रायंगल ले ली। अब एंगल वन है, यहाँ पर जो एंगल बनेगा उसका अल्टरनेट कहाँ बनेगा, यहाँ बनेगा। इन दोनों अगर एक दूसरे के अल्टरनेट है तो अल्टरनेट एंगल इक्वल होते हैं, angle one is equal to angle two, alternate angles are equal. दूसरा A B is equal to C D, opposite sides of a parallelogram are equal. Third हमारे पास क्या आ जाएगा, ए पी क्यू। अब यहाँ पे जो है यहाँ भी 90 डिग्री का एंगल है, यहाँ भी 90 डिग्री का एंगल है, इधर 90 है तो यहाँ भी 90 और यहाँ भी 90। तो हम क्या बोल देंगे, angle A P B, A P B equal है एंगल सी क्यू डी के, दोनों क्या है 90 डिग्री। तो हम क्या बोल देंगे, ट्रायंगल ए पी बी है वो कॉन्ग्रेंट होगी ट्रायंगल सी क्यू डी के। और जब कॉन्ग्रेंट हो गई तो हम कॉन्ग्रेंट ट्रायंगल्स हैं उसके अदर पार्ट्स भी इक्वल होंगे, तो ए पी है वो किसके इक्वल हो जाएगा, सी क्यू के इक्वल हो जाएगा बाई सी पी सी टी।
नेक्स्ट है question number 11। Question number 11 के स्टेटमेंट क्या है देखो, in triangle A B C and triangle D E F, दो ट्रायंगल दे रखी A B C and D E F, A B is equal to D E और A B perpendicular to D E, parallel to D E and B C is equal to E F and B C parallel to E F. दो चीज इक्वल भी दे रखी है, पैरेलल भी दे रखी है, इसी तरह दो इक्वल भी दे रखी है और पैरेलल भी। Verify A B C D are joint to vertices D E and F, और वेरीफाई करना है कि ए बी सी जो है वर्टिसेस हैं वो किसको ज्वाइन कर रहे हैं, डी ई एफ को। शो that, तब हमें प्रूव करना है ये फाइव पार्ट सिक्स पार्ट्स को। देखो ये हमारे पास फिगर है, फिगर में दे रखा था कि ए बी सी और डी ई एफ दो हमारे पास ट्रायंगल हैं और जो ए बी है वो पैरेलल है डी ई के, तो ए बी ही ये पैरेलल है किसके, डी ई के, इक्वल भी है और पैरेलल भी है। इसी तरह से जो बी सी है वो किसके दे रखी है, ई एफ के पैरेलल भी दे रखी है और इक्वल भी दे रखी है। फिर वेरीफाई कर दिया कि ए बी सी है वो ज्वाइन कर रहे हैं डी ई एफ को, तो ए को डी से ज्वाइन कर दिया, बी को ई से और सी को एफ से ज्वाइन कर दिया हमने। इसी तरह से हमने इनको ज्वाइन करके दिखा दिया, ये हमारे पास ऐसे ज्वाइन कर रहे हैं। अब देखो फर्स्ट में क्या प्रूव करना है कि quadrilateral A B E D, A B E D, अब देखो ए बी ई डी ये क्या बन गया, एक क्वाड्रिलेटरल बन गया, और इसको क्या बनाना है हमें, एक पैरेललोग्राम की क्या बन जाए, parallelogram means opposite sides are equal. एक तो आपको दे ही रखा है कि ए बी किसके इक्वल है, डी ई के इक्वल है, ये तो आपके पास गिवन है। दूसरा हमारे पास क्या गिवन है कि ए बी है वो पैरेलल है किसके, डी ई के। जब ये गिवन भी है और ये एक दूसरे के पैरेलल भी हैं तो हम क्या बोल देंगे, ये जब इसके इक्वल है तो ये इसके भी इक्वल होगी और पैरेलल होगी। तो इसको हमने क्या बोल दिया कि A B E D is a parallelogram. A B E D है वो हमारे पास क्या हो जाएगा, एक पैरेललोग्राम बन जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है हमारे पास ए डी, और ये हमने इसी को पूरा अच्छे से सॉल्व करके बता रखा है मैंने आपको कि किस तरह से इसको पैरेललोग्राम प्रूव कर रखा है। इसी तरह से हमें सेकंड में प्रूव करना है कि quadrilateral B E F C is a parallelogram, B E F C, B E F C. अब हमारे पास ये जो बन गया, ये आपके पास जो बन गया बी ई एफ सी, ये हमारे पास क्या बन गया एक पैर। अब इसमें क्या है कि जो बी सी है वो किसके इक्वल है, ई एफ के इक्वल है, ये आपके पास गिवन भी था। और दूसरा हमारे पास क्या है, बी ई एफ सी एक पैरेललोग्राम प्रूव करने के लिए हमने क्या बोल दिया कि जो बी ई है जो बी ई है वो हमारे पास किसके पैरेलल है, सी एफ के पैरेलल है and B E is equal to C F. तो इक्वेशन फर्स्ट और सेकंड से हम प्रूव कर देंगे, क्योंकि फर्स्ट में हमारे पास ये था कि ए डी है, ए डी हमारे पास किसके पैरेलल है, बी ई के पैरेलल है, और ए डी और बी ई पैरेलल है, तो ये पूरा का पूरा हमारे पास पैरेललोग्राम बन गया था। पैरेललोग्राम से ही हमने ये, ये साइड इसके पैरेललोग्राम के इक्वल दिखा दी कि ये भी दोनों हमारे पास क्या है, पैरेलल है। पैरेलल है तो हम क्या बोल देंगे कि ये क्या बन गया कि पैरेललोग्राम। तो इक्वेशन फर्स्ट और सेकंड को हम क्या बोल दिया, from equation first and second A D है वो पैरेललो, पैरेलल है बी ई के, और दूसरे में हमारे पास क्या आ गया कि सी एफ है वो पैरेलल है बी ई के। दोनों को बी ई के पैरेलल ड्रॉ कर दिया तो हम क्या बोल देंगे, ए डी है वो भी पैरेलल है किसके, सी एफ के, और दोनों पैरेलल हो गए तो हम क्या बोल देंगे, B E C F C क्या बन जाएगा एक पैरेललोग्राम। नेक्स्ट है third, A D parallel to C F and B A D is equal to C F. जो भी हमने प्रूव कर दिया था कि ए डी है वो हमारे पास पैरेलल है सी एफ के, ए डी पैरेलल है सी एफ के और ए डी है वो इज इक्वल टू है सी एफ के, ये तो हमने प्रूव किया था। नेक्स्ट है quadrilateral A C F D, A C F D, जैसे अभी इसको प्रूव किया है इसी तरह हम इसको भी प्रूव कर देंगे। ए सी एफ डी है, इसके अंदर हमारे पास क्या आ जाएगा कि ये जो हमारे पास है ए सी वो हमारे पास किसका दे रखा है, डी एफ के पैरेलल दे रखा है, क्योंकि ए सी है वो पैरेलल है डी एफ के। और जब हमें ये प्रूव करना है कि ए सी एफ डी क्या बनाना है, एक पैरेललोग्राम। आपको ये फिगर दे रखी है, एक ट्रायंगल है इधर, इसी तरह एक ट्रायंगल यहाँ ड्रॉ कर रखी है और हर एक को ऐसे इसको, इसको हमने इससे मिलाया, इसको हमने यहाँ मिलाया। तो ये हमारे पास दे रखी थी A B C, A B C और ए को हमने किससे मिलाया था, डी को, डी से मिला रखा है ना, डी ई एफ, ये हमने इसके नाम मेंशन कर लिए। अब देखो हमें A C F D prove करना था कि ए सी एफ डी ये हमारे पास क्या बन जाएगा, एक पैरेललोग्राम। इसके लिए हमने क्या बोल दिया कि जो ए डी है वो पैरेलल है किसके, सी एफ के पैरेलल है, तो it means इसके इक्वल भी A D is equal to C F, और ये इसके इक्वल है और ये इसके इक्वल हमें गिवन में है। तो अगर हमारे पास अपोजिट साइड्स हैं वो पैरेलल हैं और इक्वल है तो क्या बोल देंगे, A C F D is a parallelogram की वो क्या बन गया, एक parallelogram. And A C is equal to D F, A C है वो is equal to D F है, बाई सी पी सी टी बोल देंगे कि as A C F D is a parallelogram. क्यों, क्योंकि बाई सी पी सी टी बोल देंगे हम इसके अंदर से कि जब हमारे पास एक पैरेललोग्राम प्रूव कर दिया तो ये साइड भी क्या आएंगी, इक्वल आएंगी।
नेक्स्ट है triangle A B C. A B C triangle है वो ट्रायंगल डी ई एफ के कॉन्ग्रेंट है। कॉन्ग्रेंट प्रूव करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, triangle A B C and triangle D E F, इनमें तीन चीज़ इक्वल दिखाएंगे। अब ए बी है वो किसके इक्वल है, डी ई के इक्वल है, गिवन है, और बी सी है वो किसके इक्वल है, ई एफ के इक्वल है, वो भी गिवन है, और ए सी है वो किसके इक्वल है, डी एफ के इक्वल है। ये हमने प्रूव किया है थर्ड पार्ट में कि ये जो है इसके इक्वल है और ये इक्वल है, तो क्या बोल देंगे, तीनों साइड इक्वल हो गई, तीनों साइड इक्वल है तो triangle A B C congruent है triangle D E F. Next है question number 12, A B C D is a trapezium. A B C D हमारे पास क्या एक ट्रेपीजियम है in which A B parallel to C D, जिसके अंदर ए बी है वो पैरेलल है सी डी के एंड ए डी है वो इज इक्वल टू है बी सी, कि ए डी और बी सी इक्वल है बट ये दोनों पैरेलल हैं। प्रूव that, हमें प्रूव करना है angle A is equal to angle B की, ये जो एंगल ए है वो किसके इक्वल है, एंगल बी के इक्वल है। कैसे देखो, A B C D is a trapezium, A B C D हमारे पास क्या है कि ट्रेपीजियम है और ए बी है वो पैरेलल है किसके, सी डी के, और ए बी ए डी है is equal to B C, ये हमारे पास गिवन है। टू प्रूव में करना है angle A is equal to angle B. हमने कंस्ट्रक्शन की, क्या कंस्ट्रक्शन की, ड्रॉ सी एफ, हमने सी से एक एफ के एक पैरेलल लाइन ड्रॉ कर ली किसके, ए डी के, और ये हमारे पास पैरेलल लाइन ड्रॉ आ जाएगी सी एफ, सी एफ हमने पैरेलल लाइन ड्रॉ की जिसके ए डी के, एंड एक्सटेंड, और ए बी जो लाइन थी उसको एक्सटेंड कर दिया हमने कहाँ तक, ई एफ तक। ये हमारे पास जो पॉइंट है ई, इसको हमने एक्सटेंड कर दिया intersect C E at E, ये जो लाइन इसको एक्सटेंड कर दिया ई तक। अब हमें देखो as A E C D, अब हमारे पास क्या हो जाएगी ए ई सी डी, ये क्या बन गया पूरा एक पैरेललोग्राम, और पैरेललोग्राम से हम इसको प्रूव करके दिखा देंगे कि पैरेललोग्राम है हमारे पास ए ई सी डी। अगर ये एक पैरेललोग्राम है तो A D is equal to E C हो जाएगा हमारे पास, क्योंकि ये है इसके पैरेलल हमने लाइन ड्रॉ की, पैरेलल ड्रॉ की है तो वो इसके इक्वल भी है, तो क्या बोल देंगे A D is equal to E C and B C is equal to, जो बी सी है वो हमारे पास किसके इक्वल है, ई सी के इक्वल है, B C is equal to E C equal है and angle 3 is equal to angle 4, क्योंकि यहाँ पे जो एंगल बनेगा 3 वो किसके इक्वल है, एंगल 4 के इक्वल है, अपोजिट साइड इक्वल है तो अपोजिट एंगल भी इक्वल होंगे। Now angle 1 plus angle 4, अब हमारे पास इस पूरे के अंदर कोई इंटीरियर एंगल्स का सम 180 होगा तो इसके कंटिन्यू एंगल अब ये तो है ही नहीं, तो angle 1 plus angle 4 is equal to क्या आना चाहिए 180, consecutive interior angles of a parallelogram.
Angle one plus angle four is equal to one eighty. और अगर हम यहाँ लीनियर पेयर पे एंगल देखते हैं इसमें, तो इसमें क्या आना चाहिए, angle two plus angle three is equal to one hundred eighty. इसको हमने क्या लिख दिया, angle two plus angle three is equal to one eighty. अब दोनों ही अगर 180 के इक्वल हैं तो हम क्या लिख देंगे, angle one plus four is equal to angle two plus angle three. दोनों 180 के इक्वल हैं तो ये भी दोनों एंगल इक्वल होंगे। और फिर एंगल थ्री और एंगल फोर को हमने इक्वल प्रूव कर रखा है, तो एंगल थ्री की जगह मैंने एंगल फोर लिख दूंगी, एंगल फोर से एंगल फोर कैंसिल हो जाएगा, क्या आ जाएगा, angle one is equal to angle two. और एंगल वन है वो क्या है, एंगल ए है, और एंगल टू है वो हमारे पास क्या है, एंगल बी। ये हमें प्रूव करना है। नेक्स्ट है angle C is equal to angle D. अब एंगल थ्री है जो हमारे पास, ये ऐसे फिगर दे रखी थी आपको कि ये हमारे पास क्या है, ये हमारे पास एक फिगर थी ट्रेपिजियम की। इस ट्रेपिजियम के फिगर से हमने ये फिगर ड्रॉ की थी कि ए बी सी डी, और इधर हमारे पास क्या आया था, ई। ई हमने ड्रॉ किया था। ये हमारे पास एंगल वन, एंगल टू और इधर एंगल थ्री मान लिया, एंगल, एंगल फोर। देखो अब हमारे पास angle C is equal to angle D. अब हमें ये प्रूव करना है कि एंगल सी और एंगल डी भी इक्वल है। अब angle three is equal to angle C, जो एंगल थ्री है वो एंगल सी के इक्वल है, कैसे है, सॉरी एंगल सी के इक्वल है। एंगल थ्री और एंगल सी कैसे इक्वल है कि एक दूसरे के अल्टरनेट एंगल है, तो क्या बोल देंगे, alternate interior angles are equal. इसी तरह से जो एंगल फोर है वो एंगल डी के इक्वल है, क्यों, क्यों opposite angles of a parallelogram are equal. Angle four is equal to angle D, ये हमने प्रूव कर दिया opposite angles of a parallelogram. But ये जो हमारे पास ट्रायंगल थी ये कैसी थी, आइसोसेल्स ट्रायंगल प्रूव की थी। और आइसोसेल्स ट्रायंगल में हमने क्या प्रूव किया था कि angle three is equal to angle four है, और अगर एंगल थ्री और फोर इक्वल है, ये दोनों की साइड इक्वल है तो ये भी इक्वल होगी। It means angle C is equal to angle D. Next है triangle A B C. A B C हमने बीच में से ऐसे लाइन ड्रॉ की, triangle A B C congruent है ट्रायंगल बी ए डी, ये ऐसे ड्रॉ कर देंगे, बी ए डी के कॉन्ग्रेंट प्रूव कर देंगे। अब ए बी हमारे पास दोनों में क्या आ जाएगा, कॉमन आ जाएगा, A B is equal to A B, क्योंकि ए बी सी बी और ए बी डी ये दोनों जब हम बनाएंगे, इधर वाली बनाएंगे तब भी ये आएगा, ये बनाएंगे तब भी ये आएगा, तो A B is equal to A B common. और एंगल वन है वो एंगल टू के इक्वल है, ये हमने प्रूव किया था पीछे, angle one is equal to angle two. और उसके बाद हमारे पास क्या है, ए डी है वो किसके इक्वल है, बी सी के इक्वल है, क्योंकि ये आपके पास गिवन है, तो हम क्या बोल देंगे, triangle A B C congruent है triangle B A D by S A S side angle side.
नेक्स्ट है फोर्थ है diagonal A C is equal to diagonal B D. Diagonal A C है वो डायगोनल बी डी के। अब जब भी हमारे पास ये जो ट्रायंगल्स है ये इसके कॉन्ग्रेंट है तो हम क्या बोल देंगे by C P C T B D is equal to A C, तो क्या बोल देंगे A C is equal to B D by C P C T, दोनों एंगल्स भी क्या होंगे इक्वल। ये थी हमारी exercise 8.1। Okay, thank you.